यह video science class ten chapter twelve का पार्ट 18 है और अब हम पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रिक पावर। तो आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक पावर को यहाँ डिफाइन भी किया गया है रेट ऑफ डूइंग वर्क। जैसे कि CLASS 10TH में भी हम लोगों ने पढ़ा है रेट ऑफ डूइंग वर्क को ही हम लोग क्या बोलते हैं, power. Rate of doing work कहने का क्या मतलब हो गया, power is equal to W by T, work done per unit time. और work done per unit time इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेट ऑफ डूइंग वर्क। तो आइए हम लोग देखते हैं कि इस रेट ऑफ डूइंग वर्क को हम लोग इलेक्ट्रिक एनर्जी के रूप में कैसे निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं आपने एक फॉर्मूला पढ़ लिया है, V is equal to क्या होता है, W by Q। यहाँ से आप W का मान निकाल सकते हैं, W बराबर क्या हो सकता है, V into Q। तो यहाँ पर देखेंगे P is equal to क्या होता है, W by T। तो W की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, VQ बटा T। तो P बराबर क्या हो गया, VQ बटा T। और P बराबर V की जगह हम लोग V लिख दें और Q बटा T को हम लोग क्या लिख सकते हैं, I लिख सकते हैं। ये हो गया P बराबर VI। तो यही हो गया पावर का एक फॉर्मूला, P बराबर क्या हो गया, VI। इस प्रकार से आप देखेंगे कि कैसे अलग-अलग फॉर्मूला को एक दूसरे से लिंक किया जाता है और नए-नए फॉर्मूला बनाए जाते हैं। तो आप देखेंगे कि इसको और नए-नए रूप में रिप्रेजेंट किया जा सकता है, जैसे कि P is equal to क्या हो गया, VI हो गया। और हम लोग जानते हैं कि V बराबर क्या होता है, IR होता है। तो V के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, IR, और इसको क्या लिख सकते हैं, I। तो ये हो जाएगा I square R। P बराबर क्या हो गया, I square R। इसको कुछ और फॉर्म में बदला जा सकता है, जैसे कि P is equal to क्या होता है, VI होता है। तो I बराबर यहाँ से हम लोग निकालेंगे, I बराबर क्या हो जाएगा आपका, V बटा R हो जाएगा। तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, P is equal to I, V की जगह V लिख देंगे, I की जगह हम लोग क्या लिख देंगे, V बटा R। तो ये हो जाएगा V square बटा R। इस प्रकार से अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जिस प्रकार से क्वेश्चन होता है, मतलब कि न्यूमेरिकल में आपको जो भी चीज़ बोला गया है उस प्रकार से इस, इस फॉर्मूला को आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं और अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं ताकि आपका न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाए। तो इसके लिए आपको पूरा फॉर्मूला जो मैंने शुरू से बताया वह याद होना चाहिए। यदि ये शुरू से जो भी फॉर्मूला याद नहीं है आपको तो आप फिर इस प्रकार से इसको नहीं बना पाएंगे। तो मैंने आपको बार-बार बताया कि कौन-कौन से फॉर्मूला आपको याद करने हैं। The SI unit of electric power is watt. तो ये बहुत ही एक यूजुअल टर्म है जो कि आम जिंदगी में आप हमेशा सुनते हैं। जैसे कि आपको बोला जाए कि आपके घर में जो एलईडी बल्ब है वह कितने पावर का है, तो आप बोलेंगे 9 वाट का है। फैन कितने वाट का है, तो आप बोलेंगे 50 वाट का है या फिर 100 वाट का है। या फिर आप जब मार्केट में जाते हैं बल्ब लेने तो आप बोलेंगे कि 100 वाट का बल्ब दीजिए, 50 वाट का बल्ब दीजिए, 100 वाट का फैन दीजिए। तो ये वाट जो वर्ड है यह क्या बताता है, पावर बताता है। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में एसी लगा हुआ है तो 1 किलो वाट का लगा हो सकता है, या फिर टू किलो वाट का लगा हो सकता है। तो वन किलो वाट का लगा होने का मतलब क्या हो गया कि एक हज़ार वाट का एसी है। टू किलो वाट मतलब क्या हो गया कि दो हज़ार वाट का एसी है। अब इसको और थोड़ा अच्छा समझते हैं। तो मान लीजिए कि एक किलो वाट का एसी है आपके घर में तो एक हज़ार वाट पावर यह खाता है। और आपके घर में सौ वाट का फैन भी है तो कुल दस फैन जब आप चलाएँगे तो वह जितना एनर्जी खाएगा, वह सिर्फ एक ही एसी आपका एनर्जी खाएगा। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि ये जो पावर है इसका कितना उपयोगिता है। यदि ज़्यादा पावर का आप होम अप्लायंसेज यूज़ करेंगे तो वह ज़्यादा एनर्जी खाएगा, कम पावर का यूज करेंगे तो कम एनर्जी खाएगा, ज़्यादा एनर्जी खाएगा तो आपको बिल ज़्यादा भरना पड़ेगा। तो इस यही बात है कि आज स्टार्स दिए जाते हैं, रेटिंग दिए जाते हैं, इसका मतलब है कि कोई होम अप्लायंस जो हम लोग खरीदते हैं वह कम पावर खाएगा या ज़्यादा पावर खाएगा। तो आप अब आप तो अब आप अपने घरों में देख सकते हैं कि कौन कितने पावर का अप्लायंस आपके घर में लगा है और आप इसको जोड़ भी सकते हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं, it is the power consumed by a device that carries one ampere of current when operated at a potential difference of one volt. तो इसी प्रकार से यहाँ पावर को, को यहाँ डिफाइन भी किया गया है। जैसे मैंने बार बार आपको बताया कि वन वोल्ट क्या होता है, वन एम्पियर क्या होता है, वन वाट क्या होता है, तो बहुत सारे चीज़ को यहाँ पर डिफाइन करना होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वन वाट को डिफाइन किया गया है। वन वाट क्या हो गया, P is equal to क्या हो गया, वी आई। तो वन वाट बराबर क्या हो गया, वन वोल्ट इंटू क्या हो गया, वन एम्पियर। कहने का मतलब है यदि किसी डिवाइस को एक एम्पियर का करंट चाहिए एक वोल्ट पर, तो हम लोग बोलेंगे कि वह कितने पावर का है, एक वाट पावर का है। इस प्रकार से पावर को हम लोग और अलग भाषा में भी डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ आगे आपको देख सकते हैं एनर्जी के रूप में पावर को हम लोग इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं, वन वाट। तो सबसे पहले मैं परिभाषा लिख, फॉर्मूला लिख दूं, P is equal to W by T। Work done को हम लोग जूल में मेजर करते हैं, टी को सेकेंड में मेजर करते हैं। तो यदि मान लीजिए कि वन वाट लिखा है तो वन वाट क्या हो गया, वन जूल पर सेकेंड। मतलब एक सेकेंड में यदि एक जूल का एनर्जी कोई डिवाइस यूज कर रहा है एनर्जी को, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, वन वाट। टू वाट कहने का क्या मतलब हो गया, दो जूल पर सेकेंड। थ्री वाट कहने का क्या मतलब हो गया, तीन जूल पर सेकेंड। तो याद करते जाइए आप, यदि हम लोग हंड्रेड वाट कह रहे हैं तो मतलब क्या हो गया कि हंड्रेड जूल एनर्जी खा रहा है प्रति सेकेंड में। एक सेकेंड में कितना जूल एनर्जी खा रहा है, हंड्रेड जूल। यदि एक हज़ार वाट का कोई चीज़ आपके घर में है तो एक हज़ार जूल एनर्जी खा रहा है प्रति सेकेंड। तो मान लीजिए कि दो किलो वाट का कोई डिवाइस आपके घर में है तो ये क्या खा रहा है, दो हज़ार जूल पर सेकेंड में एनर्जी को खा रहा है। तो इस प्रकार से एनर्जी के टर्म में आप इस, इसको इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं कि यदि वन वाट है तो क्या हो गया, वन जूल पर सेकेंड।
तो इस प्रकार से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं या फिर बता सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं वाट एक बहुत ही छोटा यूनिट है, इसलिए हम लोग किलोवाट का भी यूज करते हैं। किलोवाट मैंने बता दिया कि वन किलोवाट क्या होगा, एक हज़ार वाट के बराबर होगा। यहाँ से आप देख सकते हैं since electrical energy is the product of power and time, electrical energy power और टाइम का क्या है, गुणनफल है, पावर इनटू टाइम, यही क्या हो गया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो गया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो पावर आप देख सकते हैं वाट में हम लोग यूज करते हैं और टाइम क्या हो गया, सेकेंड हो गया। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है the unit of electrical energy therefore watt hour. ये वाट और सेकेंड हम लोग को नहीं लिखना है, वाट आवर यूज करना है। इसका मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी का जो यूनिट हो गया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूनिट क्या हो गया, वाट आवर हो गया। इस प्रकार से आपको ये याद रखना है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूनिट क्या हो गया, watt hour. One watt hour is the energy consumed when one watt of power is used for one hour. और वन वाट आवर क्या हो गया, वन वाट आवर क्या हो गया कि जब एक वाट का, आप देख सकते हैं वन वाट आवर का मतलब हो गया कि जब एक वाट का पावर यूज किया जा रहा है एक आवर के लिए, वन वाट का पावर यूज किया जा रहा है कितने घंटा के लिए, एक घंटा के लिए, एक, तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, वन वाट आवर कहेंगे। The commercial unit of electrical energy is kilo watt hour. और कमर्शियल यूनिट जो कि हम लोग यूजुअली यूनिट के नाम से जानते हैं वह क्या होता है, किलो वाट आवर होता है, के डब्ल्यू एच। तो आइए इसको और भी अच्छा समझते हैं, ये CLASS 10TH में भी आपको पढ़ना था। तो one kilo watt hour, one kilo watt hour बराबर क्या हो गया, वन यूनिट। और यही आपको यूनिट है, यही बिजली बिल आप इसका भरते हैं। मान लीजिए आपने प्रत्येक मंथ सौ यूनिट बिजली, एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को खर्चा किया तो आपको सौ यूनिट का ही पैसा देना होगा। और यदि मान लीजिए आप दस रुपये के हिसाब से देते हैं तो पाँच सौ रुपये आपको जमा करना होगा। यदि आपने दो सौ यूनिट बिजली बिल खर्चा किया है, इसका मतलब कि आपको दो सौ गुना दस, दो हज़ार रुपया आपको बिजली बिल चुकाना है। तो यदि एक किलो वाट आवर आप बिजली बिल खर्चा, एक किलो वाट आवर आप एनर्जी खर्चा करते हैं, इसका मतलब एक यूनिट आप एनर्जी को खर्चा कर रहे हैं और एक यूनिट के हिसाब से आपको पैसा देना होगा। तो आइए इसको अच्छा से और समझते हैं। तो वन किलो वाट आवर, इसका कहने का क्या मतलब है कि आपका जो डिवाइस है वह एक किलो वाट का हो और आप उसको एक घंटा तक चलाएं तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, वन किलो वाट आवर। जैसे कि मैं बता रहा हूं कि आपका एक एसी है जो कि वन किलो वाट पावर का है, आपने मार्केट से खरीद के लाया है और उसे आप एक घंटा चलाते हैं, तो ये हो गया वन किलो वाट आवर।
अब मान लीजिए आप एक किलो वाट का एसी खरीद के लाए हैं, मतलब एक हज़ार वाट का एसी है। ये तो मैंने आपको बता दिया कि एक किलो वाट का एसी कितना हो गया, एक हज़ार वाट का एसी आपने लाया और इसको दस घंटा चलाया। मान लीजिए रात में आपने दस घंटा चलाया है तो ये हो गया दस किलो वाट आवर। और दस किलो वाट आवर कहने का मतलब है कि दस यूनिट का बिजली यह खाएगा। और भी मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए कि आपके घर में दस फैन लगे हुए हैं और ये दस फैन है वो सौ वाट के हैं। कितने वाट के हैं? सौ वाट के हैं। तो दस फैन है सौ वाट के हैं, मतलब एक हजार वाट का हो गया और एक हजार वाट मतलब एक किलो वाट का हो गया। अब मान लीजिए ये पूरा फैन आप पाँच घंटा के लिए चलाते हैं तो कितना हो गया? पाँच किलो वाट आवर। और पाँच किलो वाट आवर मतलब क्या हो गया? पाँच यूनिट। और पाँच यूनिट का मतलब हो गया कि इस हिसाब से आपको पैसा जमा करना है। मान लीजिए आप पाँच रुपया के हिसाब से इसको जोड़ते हैं तो पच्चीस रुपये आपको देना होगा। अब मान लीजिए एक एसी का बात करें जो कि दो हज़ार वाट का एसी है। दो हज़ार वाट का एसी आपने अपने रूम में लगा लिया है, मतलब क्या हो गया? टू किलो वाट का एसी हो गया। और आप इसको रात में दस घंटा चला रहे हैं, टेन आवर, तो ये हो गया टेन आवर, तो हो गया बीस किलो वाट आवर। मतलब बीस किलो वाट आवर का ये एनर्जी खाएगा, मतलब बीस यूनिट ये बिजली आपका खाएगा। और मान लीजिए आपके शहर में ये आठ रुपया है तो एक सौ साठ रुपया का एक दिन में आपको, मतलब कि ये दस घंटा सिर्फ चलाने में एक सौ साठ रुपया आपको लगेगा। अब मान लीजिए आपको तीस दिन चलाना है तो उसको आप जोड़ सकते हैं कि कितना लगेगा। अब चलिए आपका मान लीजिए कि एक आयरन है, एक आयरन मान लीजिए कि एक हज़ार वाट का आपने आयरन खरीदा है, एक हज़ार वाट का आयरन है या फिर बोले तो एक किलो वाट का आयरन है, आपको किलो वाट में पहले चेंज करना है। तो एक किलो वाट का आयरन हो गया, उसको आप एक घंटा दो घंटा मान लीजिए यूज़ करते हैं तो ये हो गया टू किलो वाट आवर। तो कितना यूनिट बिजली खाएगा? दो यूनिट। और जो भी आपका बिल आता है उस हिसाब से आप इसका पैसा भरेंगे। अब मान लीजिए इस प्रकार से बहुत सारे आप प्रश्न अपने हेल्प बुक से कर सकते हैं। तो अब मैं बता रहा हूँ एनर्जी को जूल में चेंज करना, तो ये मैंने अभी भी पढ़ाया आपको। वन वाट बराबर हम लोग क्या बोलेंगे? वन जूल पर सेकेंड। दस वाट क्या बोलेंगे? दस जूल पर सेकेंड। तीस वाट क्या बोलेंगे? तीस जूल पर सेकेंड। सौ वाट क्या बोलेंगे? सौ जूल पर सेकेंड। लेकिन एक किलो वाट क्या बोलेंगे? एक किलो वाट का मतलब हो गया कि एक हजार वाट, और मतलब क्या हो गया कि एक हजार जूल का एनर्जी खा रहा है प्रति सेकेंड। एक सेकेंड में एक हजार जूल का एनर्जी वह खा रहा है। तो एक बहुत ही फेमस प्रश्न जो कि आपको पूछा जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं यही है प्रश्न, वन किलो वाट आवर इसको आपको जूल में चेंज करना है। तो वन किलोवाट आवर को जूल में चेंज करना है तो एक एक को हम देखेंगे कि कैसे चेंज करेंगे। तो पहले तो वन किलोवाट हो गया, तो वन किलोवाट क्या हो गया, एक हजार वाट, और आवर क्या हो गया आपका, साठ गुना साठ सेकेंड। अब चलिए एक हजार वाट आपको पता है, एक हजार जूल पर सेकेंड अभी मैंने तुरंत बताया, और ये साठ गुना साठ क्या हो गया आपका, सेकेंड, सेकेंड से सेकेंड कट जाएगा। आवर को हम लोगों ने सेकेंड में इसलिए चेंज किया क्योंकि यहाँ पर वाट क्या होता है, जूल पर सेकेंड। तो आप देखेंगे छः एक दो तीन चार पाँच, यही क्या हो गया आपका, सॉरी थर्टी सिक्स हो गया, सिक्स गुना छः गुना छः क्या हो गया, छत्तीस। तो ये हो गया जूल। और आप देख सकते हैं इस प्रकार से लिख सकते हैं three point six into ten to the power six joule. तो ये बहुत ही फेमस प्रश्न है जो कि आपको पूछा जाता है। और इस प्रकार से एक किलो वाट आवर, दो किलो वाट आवर आप किसी को भी चेंज कर सकते हैं जूल में। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कुछ और न्यूमेरिकल बताऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।